सत्ता पक्ष में है तो हम इन समस्याओं को नहीं रखे समस्याओं नहीं समधान हो रही है तो हम चुप हो जाए जो भी सरकार में रहे लेकिन हम तो डहने वाले हैं नहीं इसे समझना चाहिए कि पूरु में सारे विधायकों को डरा की रखा जाता था सत्ता पक्ष के ही कई विधायक ये बार बार कह रहे हैं कि सरकार उनकी नहीं सुन रही है उनके लोगों की समस्या का समाधान नहीं हो रहा है ऐसा क्यों हो रहा है हम उस पे बात करेंगे हमारे साथ कॉंग्रेस की विधायक अंबा प्रसाद है अमबा जी आपने भी सदन में कहा कि जो आस्वाशन मिल जाता है वो पूरा नहीं होता है आज बैदनात राम बैठे हुए थे अस्पताल की समस्या को लेके धरना में लोबिन हेंबरम उदर अलग बोलते हैं दीपक बिर्वा अलग बोलते हैं हर पाटी में ये समस्या देखे जा रही है कि विदायक सत्ता पक्ष के विदायक सरकार को कह रहे है कि काम नहीं हो रहा है देखे कुछ काम होते भी हैं कुछ काम नहीं होते और बहुत दुर्भागी और दुख के साथ हम लोगों को खड़ा होना पड़ता है और ये सब बूलना पड़ता है क्योंकि हम का जो ड्यूटि है जो हमलों का जिम्यदारी है उससे इंहिक वंचित Master हो जाए इसलिए यह बात को उठाते हैं बहुत बार अन्सुना भी हो जाता है बोहत बार कुछ कुछ चीज़ों तुरंथ भी हो जाती है और जो चीज़े Amazon सुना की जाती है वह चीज भी बहुत गंभीर होती हैं इसलिए हम सब को पीडा होता है चिंता होता है और हम लगातार संघर्ष करते रहते हैं है तो जो चीजे मक्ना बेम बोली ज like रहे हैं उन चीजों को भी गंभीरता से लेकी हमें विश्वास इसी सरकार से है वो बेकलांग अपनी मांग को ले कर थे सरकार के मैनिफेस्टों में था कि हम आएंगे डाई अजार पेंसन मिलेगा आधीपी का सहीया का साड़ी पेंकर आई है तो इस तरीके से सत्ता पक्ष के भी बिदायकों को अब लगने लगा है कि सरकार प्रोपर वे में या फास्ट रूप से काम नहीं करें वो चुनाओ का नजदीक आता देख या आप लोगों को लगता है वाकई में सत्ता पक्ष किसी खास लोगों के लिए हैं देखे आप शुरू सही देखे होंगे हम हमेशा ही कभी इस बात का चिंता बिना किये अगर यहां पे बैटना पड़ा है तो हम जब नए नए थे तो भी हम अपना तक्ती लेके विदानसभा के बाहर बैटने का काम किये हैं जो भी मेरा मांग रहा है मेरा तो छेतर में विस्थापित लोग का समस्या है देए वो तो फार्क नहीं पड़ता है लेकिन हमे इसी सरकार से विश्वास है जो भी सरकार में लेकिन हम तो डhnने वाले हैं कि हमे बहुत सकता सक्फी में है तो तो हम इन समस्याओं को नहीं रखे मैं समस्याइन समधान हो रोह हैं तो हम चुप हो जाए ऐसा तो हमारा सभाव नहीं है सरकार के मन में कभी एक बात लग भी सकता है कि सरकार के किरकिरी करा दे रहे सत्तापक्ष के ही विधाय इससे किरकिरी नहीं है इससे समझना चाहिए कि पूरु में सारे विधाय को को डरा की रखा जाता था हमारी सरकार में इस तरह का नहीं है जो भी जो बात इस प्लाटफॉर्म पे भी रखना चाहते हैं और हमारी सरकार भी समवेधन शीलता से सुनती है और कभी भी आप देखेगा हमारे मानने मुख्यमंत्री जी मधूर भाशी है उनका मधूर सभाव सबके साथ रहता है सुनते ह लेकिन चीजों को सुनिश्यत करने में फोड़ा सा वक्त लगता ہے क्योंकि हम लोग चिन्तित रहते हैं, परिशान रहते हैं हमारे चेटर के लोग परिशान रहते हैं इसलिए हम लोग हर प्लाटफॉर्म पर इसलिए उस बात को रखते टाकि उनके संज्यान में प्राथमिक्टा की रूप में आए और इसमें काम करें यह फर्क नहीं पड़ता किरे इस तका पक्ष के अगर जनता का सवाल है तो उठाएंगे सरकार इसमें किर्किरी कुछ नहीं होती बिधायक का अगर काम नहीं हो रहा है तो वो कहेगा ही सुक्रिया सुक्षा के साथ संसकार देते हैं